दोस्तों, मेरा नाम Shahnawaz है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Voltas Beko के न्यूली लॉन्च हुए Semi Automatic washing machine के बारे में, जो कि है 8.5 केजी का। इस मशीन का मॉडल नंबर है W T T eight five D B R G. अगर हम इसे डिकोड करते हैं तो ये बनता है washing machine twin tub 8.5 KG D series burgundy colour और glass door. Semi automatic washing machine, यानी कि इस वॉशिंग मशीन के अंदर आधा काम आप करते हो और आधा काम करेगा आपका ये वॉशिंग मशीन। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको दो टब मिलते हैं, एक टब आता है वॉश के लिए और दूसरा टब आता है रिंस और स्पिन करने के लिए। ये वॉशिंग मशीन फाइबर बॉडी के साथ में आता है, जिसकी वजह से इसके अंदर रश नहीं पकड़ता और शॉक भी नहीं लगता। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी आती है और पाँच साल की वारंटी आती है दोनों मोटर की। बहुत सारे दूसरे ब्रांड्स के अंदर आपको सिर्फ वॉश मोटर की ही वारंटी आती है, लेकिन Voltas Beko के सारे Semi Automatic washing machine के अंदर आपको वॉश और स्पिन दोनों मोटर की वारंटी आती है पाँच साल की। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको मिलता है फाइव स्टार रेटिंग का sticker, hydraulic door, water resistant control panel, double cassette filter और बहुत सारी चीज़ें। इस वॉशिंग मशीन का एम आर पी है अठारह हज़ार नौ सौ नब्बे और ये बेचा जाता है तकरीबन चौदह हज़ार के आसपास के प्राइसिंग में। प्राइसिंग और ऑफर्स हमेशा चेंज होते रहते हैं, तो मैंने आपको लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो आप लिंक पे जाके इसे परचेस भी कर सकते हो। फिलहाल आज की वीडियो को एंडिंग तक की ज़रूर देखना। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ही आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। चलिए दोस्तों फटाफट से फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये वॉशिंग मशीन लेने का सबसे पहला रीज़न आता है इसका फाइव स्टार रेटिंग का स्टिकर। फाइव स्टार रेटिंग का स्टिकर लेने के लिए मशीन को कई पैरामीटर के ऊपर खरा उतरना होता है, जिनमें आता है सॉइल रिमूवल जो कि 80% से ज़्यादा होना चाहिए, आरएमसी वैल्यू जो कि 75% से कम होनी चाहिए, वाटर कंजम्पशन मैक्सिमम एक किलो कपड़ों के लिए तेईस लीटर से कम होना चाहिए, रिंस एफिशिएंसी 2.25 से कम होनी चाहिए और लोवेस्ट इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होना चाहिए। तो Voltas Beko का यह Semi Automatic washing machine सारे पैरामीटर के ऊपर खरा उतरता है, जिसकी वजह से इसे फाइव स्टार रेटिंग का स्टिकर दिया गया है। ये वॉशिंग मशीन लेने का दूसरा रीज़न आता है इसका कंट्रोल पैनल। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको I P X four rated water resistant control panel दिया हुआ है। इस पैनल के अंदर अप डाउन राइट लेफ्ट किसी भी डायरेक्शन से अंदर की तरफ पानी नहीं जाता है, जिसके वजह से ये पैनल जल्दी ख़राब नहीं होता है। इसके अंदर आपको चार नॉब दिए हुए हैं और उनके अंदर आपको क्रोम फिनिशिंग दी गई है, जिसकी वजह से इसकी खूबसूरती और ज़्यादा निखर के आती है। ये वॉशिंग मशीन लेने का तीसरा रीज़न आता है इसका डोर। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको हाइड्रोलिक डोर दिया हुआ है, जिसे सॉफ्ट क्लोज लिड भी कहा जाता है। इस डोर की वजह से आपकी मशीन को प्रीमियम लुक्स मिलता है, ये अनएक्सपेक्टेड इंजरी से बचाता है और ये एक्सीडेंटल डैमेज से भी बचाता है। जैसे कि आप देख सकते हो वॉश टब का डोर हाइड्रोलिक है, लेकिन स्पिन टब का डोर नॉर्मल आता है। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको स्पेशल रोलिंग पल्सेटर भी आता है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। इसमें पल्सेटर के ऊपर तीन रोलर लगे हुए हैं, जिसकी वजह से कपड़ों में स्क्रबिंग इफेक्ट काफ़ी बढ़िया मिलता है और आपको वॉश क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है।
इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको वाटर लेवल एडजस्टमेंट भी दिया हुआ है। आप यहीं से वाटर लेवल को सेट कर सकते हो। यहाँ पर तीन सेटिंग दी गई है, पहली है लो, दूसरी है मीडियम, तीसरी आती है हाई। अगर आपको कम कपड़े धोने हैं तो आपको इनलेट पाइप को कनेक्ट करना है और लो लेवल को सेट कर देना है, तो मशीन लो लेवल तक का ही वाटर को कंज्यूम करेगा, एक्स्ट्रा वाटर कंज्यूम नहीं करेगा। इस वॉशिंग मशीन के अंदर डबल वाटरफॉल का ऑप्शन भी दिया हुआ है, एक है लेफ्ट साइड में, दूसरा आता है राइट साइड में। डबल वाटरफॉल का बेनिफिट ये होता है कि जब भी हम मशीन के अंदर कपड़े धोते हैं तो हमारा पल्सेटर तो क्लॉक एंटी क्लॉक घूमता है, लेकिन उसके साथ में ये दोनों जगहों से ड्रम के अंदर पानी भी आता रहता है। ड्रम के अंदर पानी आने की वजह से सर्फ इजीली डिजॉल्व हो जाता है और हमें वॉश क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है और हमें दोबारा से कपड़े धोने भी नहीं पड़ते हैं। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको डबल कैसेट फिल्टर भी आता है, एक आता है लेफ्ट में, दूसरा आता है राइट साइड में। बहुत सारे ब्रांड्स के अंदर आपको सिर्फ एक ही फिल्टर मिलता है। ये फिल्टर प्लास्टिक का होता है और इनके अंदर धागे डट जाकर जमा हो जाते हैं। आप हर हफ्ते में एक बार इन्हें निकाल कर अच्छे से वॉश करके फिर से लगा सकते हो। अगर हम इस मशीन के स्पिन टब की बात करें तो इसमें भी आपको टफन ग्लास दिया हुआ है। ये टब रिंस और स्पिन करने के लिए काम आता है। इस वॉशिंग मशीन के अंदर 1350 आरपीएम दिया हुआ है, यानी कि कपड़े को सुखाने के लिए जो टब होता है वो एक मिनट में 1350 बार रोटेट करता है, जिसकी वजह से ड्राइंग एफिशिएंसी काफ़ी बढ़िया मिलती है। दोस्तों ये टाटा का प्रोडक्ट है और टाटा मतलब ट्रस्ट, भरोसा। ये साढ़े आठ किलो का मशीन, यानी कि आप इस मशीन के अंदर साढ़े आठ किलो के सूखे कपड़ों को एक साथ धो सकते हो। इसमें बजर का ऑप्शन भी दिया हुआ है। अगर आपने वाटर इनलेट पाइप लगाया हुआ है तो आप यहाँ से जोन को सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको किस टब में पानी चाहिए। इस वॉशिंग मशीन में वॉश टाइमर के अंदर वॉशिंग का ड्यूरेशन दिया हुआ है पंद्रह मिनट का और सोकिंग का ड्यूरेशन दिया हुआ है पच्चीस मिनट का, ताकि कपड़ों में लगी हुई सारी गंदगी आसानी से निकल जाए। वॉश सिलेक्टर के अंदर आपको चार वॉश प्रोग्राम दिए हुए हैं। पहला है डेलिकेट, दूसरा आता है जेंटल, तीसरा आता है नॉर्मल और चौथा आता है हैवी। इसके अलावा तीसरे वाले नॉब से आप वॉश रिंस करना चाहते हो या पानी को ड्रेन करना चाहते हो, उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। चौथा ऑप्शन दिया हुआ स्पिन टाइमर का। इस वॉशिंग मशीन के अंदर आपको 10 मिनट का स्पिन का टाइमिंग मिलता है। बहुत सारे ब्रांड्स के अंदर आपको सिर्फ 5 मिनट का ही टाइमिंग आता है। 10 मिनट की वजह से आपको ड्राइंग एफिशिएंसी काफ़ी बढ़िया मिलती है। तो दोस्तों मैंने आपको लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो वहाँ से इसे परचेस भी कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें। जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।